Hello friends, welcome to my channel. तो आज के इस वीडियो में 36 इंच की कटोरी पेपर कटिंग किस तरह से करते हैं वो आज मैं आपके बताऊंगी। सबसे पहले उसके लिए नाप समझ लेते हैं। लेंथ होगी 14 इंचेस की, चेस्ट होगा हमारे यहाँ पे 36 इंचेस का, राउंड हमारा 30 इंचेस का रहेगा, Shoulder 11 इंच का लेंगे, नेक फ्रंट का है 6 इंच, बैक का नेक 10 इंच, स्लीव्स की लेंथ हमारी रहेगी 6 इंच और राउंड रहा 13 इंच। तो इतने नाप हमें यहाँ पे लगेंगे। अब हम एक पेपर ले लेंगे, वो हमने डबल में फोल्ड कर लिया है इस तरीके से। तो एक साइड से वो पूरा बंद है और एक साइड से इस तरीके से खुला हुआ है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लेंथ का निशान लगाएंगे। तो हम फ्रंट की लेंथ में यहाँ पे हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ऐड करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा लेंथ है 14 इंचेस का। तो देखिए 14 इंचेस में हम डेढ़ इंच ऐड करेंगे तो वो साढ़े पंद्रह इंच पर आ जाएगा। तो इस तरीके से दो निशान हम लगा देंगे यहाँ पे। तो देखिए मैंने दोनों निशानों को यहाँ पे लगा दिया है। अब हम इस तरीके से लाइन को लाइन को सीधा बना दिया है। अब हम Shoulder का निशान लगाएंगे। तो Shoulder हमारा यहाँ पे है 11 इंच का, तो उसको हाफ हमें यहाँ पे लगाना होता है। तो 11 का हाफ हमारा यहाँ पे साढ़े पाँच इंच आएगा, तो साढ़े पाँच इंच हमारा यहाँ पे Shoulder आएगा। देखिए ये बैक का जो हमारा गला है यहाँ पे वो 10 इंच का है, इसीलिए मैंने यहाँ पे Shoulder थोड़ा सा कम लिया हुआ है। अगर गला कम हो जाएगा तो Shoulder थोड़ा बढ़ जाएगा। अब हम आर्म होल का निशान लगाएंगे 6 इंच पे इस तरीके से, और ऊपर की साइड में हमने साढ़े पाँच इंच लिया था तो इस साइड में भी हमें साढ़े पाँच ही लेना है। अब हम लाइन को खींच देंगे इस तरीके से, हम बॉक्स की तरह यहाँ पे निशान लगा देंगे। अब हम तीसरा निशान लगाएंगे चेस्ट का। तो देखिए हमारी चेस्ट है 36 इंच की, तो उसको आपको 4 से डिवाइड करना होगा। तो यहाँ पे आ जाएगा वो 9 इंचेस का। और अब यहाँ से आपको 2 या डेढ़ इंच के आप मार्जिन दे सकते हो। मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच ही मार्जिन रखी हुई है। अब हम वेस्ट का निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे वेस्ट है 30 इंचेस का, तो 30 को आपको 4 से डिवाइड करना होगा, वो आ जाएगा यहाँ पे साढ़े सात इंच का। अब एक इंच हम यहाँ पे टक्स के लिए ले लेंगे एक्स्ट्रा, और वहाँ से जितनी आपने ऊपर की साइड में मार्जिन ली हुई है उतनी ही मार्जिन आपको नीचे की साइड में भी लेनी है, और दोनों लाइन को इस तरीके से लगा देंगे सीधे में। तो हम अगला निशान लगाएंगे आर्म होल का। तो जो आर्म होल की काट हमारी बैक वाली गिरेगी वो डेढ़ इंच पे गिरेगी इस तरीके से, और वहाँ से अंदर की साइड में पाव इंच की हमारी फ्रंट की काट गिरेगी आर्म होल वाली। तो इस तरीके से मैंने दोनों निशानों को लगा लिया है। अब हम आर्म होल का शेप दे देंगे।
तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों आर्म होल का अच्छे तरीके से शेप दे दिया है। अब अगला निशान हम बेल्ट का लगाएंगे। तो सबसे पहले हम एक साइड से लेंगे यहाँ पे साढ़े तीन इंच। तो जो बंद साइड है यहाँ से मैंने एक निशान लगाया साढ़े तीन इंच और एक निशान लगाया हमने ढाई इंच का। और जो दूसरी साइड है यहाँ पे फिटिंग वाली, वहाँ से हम ढाई इंच पे ही निशान लगाएंगे। और जो ढाई इंच वाले जो निशान है उसकी इस तरीके से लाइन सीधी बना देंगे। अब जहाँ तक फिटिंग है उस तरीके से टेप को रखेंगे और वहाँ से अब हम सेंटर का निशान इस तरीके से लगा देंगे। और जो साढ़े तीन इंच का हमारा मार्किंग था यहाँ पे, वहाँ से सेंटर की साइड में इस तरीके से बेल्ट का शेप दे देंगे। तो ये हमारी बेल्ट का निशान लग चुका है। अब हम गले का निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हम गले की चौड़ाई लगाएंगे ढाई इंच और अब सिक्स इंच पे हमने फ्रंट का निशान लगाना है गले। नीचे की साइड में ढाई इंच का इस तरीके से निशान लगा के यहाँ पे बॉक्स बना देना है। आप चाहे तो नीचे की साइड में थोड़ा सा गला चौड़ा कर सकते हो, पौने तीन या तीन इंच पे आप निशान लगा के इसी तरीके का बॉक्स बना के अब हम गले का राउंड शेप दे देंगे इस तरीके से। अब हम यहाँ पे कटोरी का राउंड निकालेंगे। तो सबसे पहले चेस्ट जितनी होती है उसको सिक्स से डिवाइड करके कटोरी राउंड निकाला जाता है। चेस्ट हमारी यहाँ पे थर्टी सिक्स इंचेस, उसको सिक्स से डिवाइड किया मैंने यहाँ पे, मैं लिख के देती हूँ आपको इस तरीके से thirty six divided by six is equal to six. तो हमारा कटोरी का जो राउंड निकल के आएगा यहाँ पे वो सिक्स इंच का आएगा इस तरीके से। अब हम गले की साइड से निशान लगाएंगे तो यहाँ पे पाँच इंच पे निशान लगाएंगे हम। आप चाहे तो ऊपर की साइड में एक इंच भी लगा सकते हो। अब हम आर्म होल की साइड में सवा दो इंच पे इस तरीके से निशान लगा देंगे। यहाँ से सवा दो इंच पे मैंने निशान लगा दिया और तीनों पॉइंट्स को आपको कटोरी का शेप दे देना है। अब तीनों पॉइंट्स को मिलाते हुए आपको कटोरी का शेप दे देना है अच्छे तरीके से। कटोरी का शेप मैंने यहाँ पे दे दिया। अब एक बार देख लेते हैं कितने नाप हमने कहाँ पे डाले हुए हैं। तो लेंथ में हमने फ्रंट की साइड में लिया डेढ़ इंच एक्स्ट्रा, आधा इंच हमारी लेंथ थी उसमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है फ्रंट की साइड में। Shoulder यहाँ पे ग्यारह इंच का था, साढ़े पाँच इंच लिया। आर्म होल मैंने यहाँ पे सिक्स इंच का लिया हुआ है। चेस्ट हमारी सिक्स थी, उसमें मैंने फोर डिवाइड किया और जितना भी आया उसमें मैंने डेढ़ इंच के यहाँ पे मार्जिन दे दी। नीचे की साइड में भी हमारी वेस्ट थर्टी इंचज़ थी, उसका फोर्थ निकाल के एक इंच एक्स्ट्रा लिया टक्स के लिए और डेढ़ इंच की मार्जिन। एक साइड से साढ़े तीन इंच, दूसरी साइड से ढाई इंच, गले की चौड़ाई ढाई इंच, गले की लंबाई सिक्स इंच और शेप दे दिया मैंने गले का। उसके बाद में आर्म होल के काट मैंने जो बैक का आर्म होल था वो डेढ़ इंच पे डाला, फ्रंट का हमने सवा इंच पे डाला हुआ है। अब उसके बाद में गले से हमने फाइव इंच कटोरी की साइड में यहाँ पे डाउन किया हुआ है।
आर्म होल की साइड में मैंने यहाँ पे अंदर की साइड में सवा दो इंच का निशान लगाया था और कटोरी का राउंड मैंने यहाँ पे सिक्स इंच लगाया था इस फार्मूले से। अब हम इस सब ड्राफ्टिंग का यहाँ पे कटिंग करेंगे। पीछे वाला हम यहाँ पे आर्म होल कट कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की साइड में भी इस तरह से कर सकते हैं। तो दोनों पल्लों में मैंने यहाँ पे पीछे वाला जो आर्म होल था वो कट कर लिया हुआ है। अब हम इसे खोलेंगे और बीच से यहाँ से कट करेंगे। अब देखिए ये दो पार्ट बन चुके हैं। अब हम पहले बैक का पार्ट का देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारी जो लेंथ थी यहाँ पे वो 14 इंचज़ थी, तो हमें बैक में यहाँ पे एक इंच ही ऐड करना होता है। तो जो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है फ्रंट में उसे हमें माइनस कर देना है। मतलब पंद्रह इंच पे मैंने निशान लगाया यहाँ पे और इस तरीके से लाइन बना दी। उसके बाद में ढाई इंच मैंने गले की चौड़ाई ली हुई है। गले की लंबाई यहाँ पे है दस इंच की बैक की साइड में। दस इंच पे एक निशान लगा दिया। ऊपर की साइड में ढाई इंच लिए थे तो नीचे की साइड में हमने तीन इंच लिए हैं, मतलब थोड़ा सा चौड़ा गला हम यहाँ पे लगाएंगे और इस तरीके से बॉक्स बना देंगे। और आप चाहे वो शेप यहाँ पे दे सकते हैं, मैंने यहाँ पे राउंड शेप ही रखा हुआ है और इस तरीके से हमने गले का शेप दे दिया। अब सबसे पहले हम जो हमने नीचे की साइड में लाइन बनाई थी उसे हम कट करेंगे। अब हम टक्स का निशान लगाएंगे। टक्स की चौड़ाई जो बैक में जो टक्स गिरता है उसकी चौड़ाई हम यहाँ पे साढ़े चार इंच रखेंगे और लंबाई भी यहाँ पे साढ़े चार ही इंच ही रखेंगे और इस लाइन को सीधा बना देंगे। अब देखिए नीचे की साइड में हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ था कमर की साइड में, तो वो एक इंच को आपको यहाँ पे एडजस्ट करना होगा। तो आधा आधा इंच जो लाइन है वहाँ से दोनों साइड से आधा आधा इंच लेके यहाँ पे हमने टक्स बना देना है। तो देखिए यहाँ पे टक्स का निशान लग चुका है और ये बैक पार्ट हो गया हमारा रेडी। हम यहाँ पे लिख लेते हैं ये हमारा बैक पार्ट है। अब हम गले की कटिंग करेंगे। आप चाहे तो कपड़े पे भी डायरेक्ट कटिंग कर सकते हैं गले की। तो देखिए ये जो है हमारा बैक पार्ट वो रेडी हो चुका है। अब हम फ्रंट पार्ट देखेंगे। तो ये हमने कट कर लिया था। सबसे पहले हम फ्रंट का जो आर्म होल था उसे कट करेंगे। आर्म होल कट हो चुका है। अब हम गले को कट करेंगे। बेल्ट को अलग करेंगे हम यहाँ से।
अब कटोरी का जो हमने निशान लगाया था उसे भी हमने कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे ये तीनों पार्ट्स यहाँ पे बन के रेडी है, मगर ये जो कटोरी यहाँ से निकली हुई है इसको हमें बढ़ाना होता है, तो वो किस तरीके से बढ़ेगी मैं आपको बताती हूँ। एक पेपर लेना है और इस पेपर पे ये जो हमने कटोरी निकाली थी उसको रख लेना है। आपको यहाँ से तीनों साइड से यहाँ पे जगह छोड़ के इसकी ड्राफ्टिंग करनी है। जिस तरीके की ये निकली है उसी तरीके से आपको निशान लगा देने हैं। अब देखिए ये कटोरी हमारी किसी काम की नहीं है। अब हम इस पे बढ़ाएंगे। तो देखिए यहाँ से हमें डेढ़ इंच दोनों साइड से इस तरीके से निशान लगाना है। डेढ़ इंच बढ़ा के लेनी है दोनों साइड से आपको इस तरीके से। यहाँ पे नापना है साढ़े पाँच इंच, यहाँ पे भी साढ़े पाँच इंच का निशान लगा देना है और इस तरीके से लाइन को खींच देना है। तो ये हमने लाइन बना ली यहाँ पे। उसके बाद में आप जितनी भी मार्जिन यहाँ से लेते हो गले की साइड से उतनी ही आपको लेनी है। और इस तरीके से कटोरी का शेप जहाँ पे हमने डेढ़ इंच बढ़ा के लिया हुआ है उसको हमने इस तरीके से मिला देना है। तो देखिए मैंने ये इस तरीके से डॉट बना दी है। अब इसको लाइन को अच्छे से डार्क बना लेंगे तो ये हमारी बढ़ी हुई कटोरी इस तरीके से बनेगी। अब इस साइड से भी आप चाहे तो थोड़ा सा मार्जिन लेके इस तरीके से बना सकते हैं। और गले को भी आप यहाँ पे अगर आपको कम लग रहा है तो आप इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको नीचे वाले को इस तरीके से नाप लेना है। वो जितना भी आएगा उसका सेंटर निकाल के एक निशान लगा देना है इस तरीके से। अब देखिए सेंटर की साइड से नीचे की साइड में आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना होता है इस तरीके से। और जो तीनों पॉइंट्स है आपको इसको इस तरीके से मिला देने हैं। अब देखिए तीनों पॉइंट्स को मैंने यहाँ पे मिला दिया हुआ है। अब हम जो सेंटर का निशान है वहाँ से ऊपर की साइड में हमने सवा इंच या डेढ़ इंच का निशान लगाना है। मैंने यहाँ पे डेढ़ इंच ही लगाया हुआ है। तो इस तरीके से वो लाइन बन जाएगी। अब आपको यहाँ पे टक्स का निशान लगाना है। तो जो सेंटर का निशान है वो मैंने यहाँ वहाँ से डेढ़ इंच इस साइड में और डेढ़ इंच इस साइड में इस तरीके से टक्स का निशान लगाया और इन लाइन को इस तरीके से यहाँ पे जोड़ देना है। तो ये हमारी जो बड़ी हुई कटोरी है बन के रेडी हो गई है। अब हम इस कटोरी को कट करेंगे।
तो देखिए कटोरी कट के रेडी हो गई है यहाँ पे। अब देखिए इसी तरीके से कपड़े पे रखेंगे और इसकी कटिंग करेंगे और जो मार्जिन हम दे देंगे वहाँ से कट करेंगे और इसी तरीके से रखते हुए कपड़े पे इसकी कटिंग कर लेंगे। आपको जो मेथड अच्छा लगे आप इस तरीके से कीजिएगा। गला हम यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो इस तरीके से हमने पेपर को लिया, इस तरीके से डबल फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे नीचे की साइड में थोड़ा सा सीधा बना देंगे सबसे पहले। अब उसके बाद में हमने स्लीव्स का लेंथ लगाना है। तो लेंथ हमारा सिक्स इंच का है और राउंड तेरह इंच का है। तो देखिए अस्तर वाली जो हमारी स्लीव होगी तो एक इंच ऐड होगा, अगर विदाउट अस्तर वाली होगी तो डेढ़ इंच या दो इंच ऐड होगा। तो यहाँ पे मैंने अस्तर वाली स्लीव्स कट करनी है तो सिक्स इंच में हमने यहाँ पे एक इंच ही मिलाना है तो वो सेवन इंच आ रहा है। तो देखिए मेरा बराबर से यहाँ पे सेवन इंच आ रहा है। अब हम इसकी चौड़ाई डालेंगे। तो सबसे पहले जितना भी आर्म होल होता है वहाँ पे हम एक निशान लगाएंगे और वहाँ से आपको ढाई इंच या तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो मैंने यहाँ पे तीन इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ है। ये टोटल में मेरा नौ इंच बन गया। तो देखिए यहाँ पे मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा ले लिया। अब स्लीव्स को करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मीडियम साइज़ की स्लीव्स है इसलिए मैंने तीन इंच किया। ज़्यादा बड़ी रहेगी तो आप साढ़े तीन इंच तक भी यहाँ पे डाउन कर सकते हैं और ज़्यादा छोटी रहेगी तो आप यहाँ पे ढाई इंच तक भी डाउन कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी स्लीव्स की लेंथ कितनी होती है। इस तरीके से मैंने लाइन बना दिया। अब जो यहाँ पे हमने तीन इंच डाउन किया हुआ है वहाँ से हमने जितनी मार्जिन ली थी उसको हमने सीधा बना दिया डेढ़ इंच पे। मैंने डेढ़ इंच भी मार्जिन ली हुई थी। और इस तरीके से अब हम स्लीव्स के जो शेप होते हैं वो इस तरीके से दे देंगे। ये बैक वाला शेप था और ये फ्रंट वाला शेप है। इस तरीके से दोनों शेप मैंने यहाँ पे दे दिए हैं। अब देखिए आप चाहे तो यहाँ पे इस तरीके से अंदर की साइड में भी आधा इंच डाल सकते हैं, पर मैं किस तरीके से राउंड का नाप निकालती हूँ बताती हूँ। तेरह इंच मेरा राउंड था, उसको हाफ मैंने किया साढ़े छः इंच और डेढ़ इंच की मैंने यहाँ पे मार्जिन दे दी। तो देखिए अंदर की साइड में भी आपने अगर यहाँ पे आधा इंच किया होता तो वो भी बराबर से ही आता और इस तरीके से निकाला है तो ये भी बराबर से ही आता है। अब देखिए दोनों निशानों को मैंने इस तरीके से लाइन खींच दिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी कोई मैं नया वीडियो डालूंगी तो सबसे पहले उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आएगी। और इसी तरीके से मैंने बैक का जो शेप था उसको कट कर लिया है। अब हम फ्रंट का भी शेप इस तरीके से कट करेंगे तो ये हमारी यहाँ पे स्लीव्स की जो कटिंग है वो रेडी है। अब देखिए कटोरी के पैटर्न में कितने पार्ट्स होते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले स्लीव्स, उसके बाद में बैक होता है। जो बड़ी हुई कटोरी हमने यहाँ पे कट कर ली थी वो होती है। उसके साथ में ही आपको साइड का जो पार्ट होता है फ्रंट में वो, और नीचे की साइड में बेल्ट लगती है वो है। तो ये हमारी 36 इंच की कटोरी पेपर कटिंग बनके रेडी हुई है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा और इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।